हेलो गाइज मिना नाम है वत्सल और इस वीडियो में मैं कैमरा कंपेर्जन करने वाला हूँ आइफोन 11 और मोटो जी 5G के बीच में अब मुझे काफे सारे लोग आप में से बोलने वाले हैं कि जो मोटो जी 5G है उसका प्राइस है 20,000 जबकि जो आइफोन है वो हमें 55 तक में मिलता है तो उनके लिए सिंपल सी बात ये है कि आइफोन 11 एक बेंचमार्क सेट करता है स्मार्टफोन के लिए कैमरा के मामले में और मोटो जी 5G अगर उस बेंचमार्क तक पहुंच पाया या फिर उसके जितना भी परफॉर्म कर पाया तो इसका मतलब उसकी कैमरा कॉलिटी काफी अच्छी है तो सिर्फ ये कंपैरेजन के लिए है कि आपको एक मिड रेंजर और एक फ्लेक्शिप स्मार्टफोन के कैमर अपर्चर वाला लेंस सेकंडरी हमें इसमें मिल जाता है 8MP का अल्टर वाइड लेंस और लास्ट हमें मिल जाता है एक मैक्रो कैमरा जिसका रिजलूशन है 2MP तो यह जो 2MP वाले मैक्रो कैमरा होते हैं यह मुझे बिलकुल भी पसंद नहीं है लेकिन फिर भी हम इसको भी व 1.8 अबर्चर वाला जह में जाता है आहिस만 इ snippyl दे लहीं हिंटाले लीक्स के उपर्ण का सिपोर्ट मिल जाता है जो वं मिल जाता है वह संद भी 12MP का ही अल्रा वाइड लेंस मिल जाता है बात करें फ्रेंट की तो फ्रेंट में भी हमें बारा में का सल खी हिल रही मिल जा सब करेंगू सब्सक्राइब अभी wide angle lens है जैसे कि आप देख सकते हैं जो quality है वो definitely जो iPhone में है वो काफी अच्छी हमें मिल जाती है इस shot में भी जो leaves पर colors है वो iPhone में जादा अच्छी exposed हुए हैं जबकि थोड़ा moto हमें dull लग रहे हैं close-ups में भी जो moto है काफी अच्छा काम कर रहा है जैसे कि आप देख सकते हैं जो clarity है वो हमें काफी अच्छी मिल जाती है और almost comparable images हमें देखने को मिलती है यह एक और landscape shot है जैसे कि आप देख सकते हैं अगें जो color difference तो है ही स्टेज लाइटिंग उसमें भी जो background है वो black हो जाता है जैसे कि आप देख सकते हैं दोनों में quality काफी अच्छी आई है बात करें कुछ human portraits की तो इसमें आप देख सकते हैं जो iPhone है वो ज्यादा अच्छे colors minting कर रहा है जबकि जो moto है उसमें थोड़ी से dull colors हमें देखने को मि रहे हैं थोड़ी washed out image लग रही है अब बात करें selfies की तो selfie में भी हमें color difference मिलता है iPhone में हमको warm tone में मिलती है जो कि close to natural है जबकि हमें motor में whitest tone में मिल जाती है और काफी unnatural सी लग रही है बात करें selfie portraits की तो दोनों ही phones काफी अच्छा काम कर रहे हैं edge detection में और background blur भी काफी even है बात लेकिन इस शॉट में भी हमें motor काफी अच्छा काम करता हो दिखाई दे रहा है और काफी अच्छी image capture कर रहा है यह शॉट मैंने दोनों ही phones के ultra wide lens से लिया है और आप quality देख सकते हैं बात करें कुछ और close up shots की तो इसमें भी हमें जो iPhone है वो थोड़ा better perform करता हो दिखाई दे है जबकि Moto का जो night mode है वो definitely काफी अच्छा काम कर रहा है लेकिन यह फिर भी iPhone की image quality से काफी पीछे रह जाता है और यह expected भी था क्योंकि जो price gap है वो definitely काफी जादा है दोनों ही phones के बीच में हमें iPhone में OIS मिलता है इसलिए हमें काफी अच्छी low light photos देखने को मिल जाती है लेकि यह कुछ shots मैंने बिल्कुल ही extreme low lighting में लिये हुए हैं जहां पर बिल्कुल भी lighting थी ही नहीं रूफ पे जाके अपने घर की और इन फोटोस को भी iPhone ने काफी जादा detail में capture किया हुआ है क्योंकि उसका जो night mode था वो 7 seconds तक का time ले रहा था एक photo को capture करने के लिए जबकि Moto ने सिर details हम देख सकते हैं ज्यादा अची मिल जाती है लेकिन फिर भी Moto G 5G इतना भी पीछे नहीं है यह portrait mode shot था और इसमें जो background blur है वो definitely iPhone में अच्छा आया था लेकिन इस portrait shot में जो edge detection है वो iPhone गलत ली है और जबकि Moto G 5G में बिल्कुल accurate हुई है बात करें videos की तो यह video मैं 4K 30fps पे Moto G 5G से shoot कर रहा हूँ इसमें हमें electronic image stabilization का support मिल जाता है जैसे कि आप देख सकते हैं जो quality है वो definitely काफी अच्छी है थोड़ी सी overexposed video white stone में मुझे लग रही है लेकिन फिर भी जो stability है वो हमें काफी अच्छी देखने को मिल जाती है और जो contrast है वो भी हमें decent मिल जाता है पर जिस phone में हमें again OIS plus EIS दोनों का support मिल जाता है और जो contrast है वो definitely काफी improved हमें Moto G 5G से मिल जाता है जो details है वो भी काफी अच्छी है dynamic range भी अच्छी है लेकिन जो stability है जैसे कि आप देख सकते हैं बिलकुल battery smooth है जरा सी भी हमें jitteriness नहीं मिलती है पर हम अगर सिर्फ Moto G 5G की बात करें त तो उसकी quality भी definitely हमें काफी अच्छी देखने को मिल जाती है तो इतना ही था इस वीडियो में guys मुझे अमीद आपको यह वीडियो पसंद आई होगी इस वीडियो को conclude करने के लिए मैं यह कहना चाहूंगा कि जो Moto G 5G का camera है वो हमें decent मिल जाता है या फिर हम above average भी बोल सकते ह है लेकिन फिर पिजोस की performance है वो day lighting में और artificial lighting में थोड़ी सी close आई थी iPhone के लेकिन low lighting में और video quality में बिलकुल ही beat कर देता है iPhone और selfie quality भी मुझे iPhone पे ही अच्छी लगी आपने सारी samples देके हैं पूरी वीडियो देखी है आप अगर मेरे conclusion से satisfied नहीं है तो आप मेरी यावाज mute कर अच्छी वीडियो को लाइक कर दीजिए शेयर कर दीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ और सब्सक्राइब कर लीजिए मेरे चैनल को और बेल आगन को भी दवा दीजिए latest वीडियो के updates वाने के लिए और मैं आपसे मिलता हूँ अपनी अगली वीडियो में